दरन्वी शो क्लिफ्स में स्वागत है आपका बस देखते रहो और सीखते रहो पर मोस्ली हर किसी के लाइब में शनी महातरशा होती ही है कह नहीं सकते ठीक है बट मैं यह कहूँगा आप 90 परसेंट सच बोल ले हैं साड़े साती के केस में अगर आप साड़ साल जी रहे हो इफ यह लिविंग अप्टू सिक्स्टी यह तो दिर इस चांस कि दो बार साड़े साती फेस करके जाओगे आप पर 70 साल जी रहे हूँ, तो 3 लाघ शास, पर 3 साती फेस जरू करोगे, क्कि वो हर 30 साल में रिपीट होती है, अच्छी 6,45 के या बार में बात करना चाहिए, ये TENSION होती है लोग, परिले évसके mythology पैने समझ लें, फिम सीज मोणा अऊस पारती है, एक सूर का चक्कर लगाती है मरकुरी 88 डेज लेता है वीनस अराउंड 120 डेज लेता है मार्स आपका जो है वो एट 76 ऐसे कुछ दिन लेता है जोपिटर आपका 12 साल लेता है इसी तरह से जो सैटन है वो पूरा सूर का एक चक्कर लगा के अपने पॉइंट पे वापस आने में अप्रोक्स 29-30 एयर्स लेता है इस कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग वो 12 राशियों में घूम कर वापस आ रहा है तो अगर हम इस 30 एयर्स के पीरिट को 12 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 2.5 इट मीनस कि सैटन जो है वो एक राशी में 20 साल ठेरता है फिर 20 साल वाद अगली राशी में 20 साल वाद अगली राशी में in the case of सैटन हम ये कहते हैं कि वो क्यूंकि एक बहुत हैवी प्लैनेट है वो अपना एफेक्ट एक राशी आगे भी रखता है और एक राशी पीछे भी रखता है तो यह सेटन है वो Aries में बैठा है तो एक राशी आगे Taurus है यानि वरशब है और एक राशी जस्ट पीछे Paisas यानि की मीन राशी है तो अगर शनी मेश में बैठा है तो वो धाई साल Taurus पे रिजल्ट देगा धाई साल मेश पे देगा धाई साल मीन राशी पे देगा अब यह धाई साल बाद Taurus में आ जाएगा घूमकर तो अब जहां बैठा है वहाँ पे रिजल्ट देगा धाई साल आगे वाले पे धाई साल पीछे वाले पे अब Taurus से निकल के धाई साल बाद यह Gemini में आ जाएगा तो Taurus पे भी effect है क्योंकि पीछे दे रहा है और Gemini पे और Cancer पे है अब Taurus के बारे में अगर आप सोचो सिर्फ तो धाई साल जब वो उसके पीछे था धाई साल जब वो उसमें था धाई साल जब वो उसके आगे था 2.5 प्लस 2.5 प्लस 2.5 प्लस 2.5 इस 7.5 यह है साड़े साती तो यह एक fixed time period है क्योंकि Saturn तो move करेगा करेगा इसलिए हर zodiac sign के उपर साड़े साती आने वाली है आज नहीं तो कल वो आ जाएगी ठीक है? तो क्या में डर ना जाएगी है सानी की साड़े साती करती क्या मैं कुछ common से traits बताता हूँ जब भी आपकी सानी की साड़े साती सुरू होगी first आप change के पीछे भागोगे आप job change करोगे आप business करने की कोशिश करोगे जहां भी जाओगे वह हडल होगा लेकिन अगर patience के साथ रुखोगे तो success मिलेगी दूसरी चीज़ आप स्री हरी के भगत बन जाओगे आपको spirituality का ग्यान आ जाएगा आपको मन करेगा चीज़ों को भगवान की भगती करना, पूजा करना किसी भी तरह से, किसी भी form में आप करने लगोगे आप अकेले रहने लग जाओगे आप अकेले रहके सोचने लग जाओगे और आप इंज्वाइ करोगे इस अकेले पन को बहुत ज़्यादा लोगों से मिलोगे नहीं आपका जो stomach है वो बहुत sensitive हो जाएगा ठीक है, आपका अब आप कुछ भी बहार का खा रहे हो तो आपका पेट अलाव नहीं कर रहा है वो बहुत sensitive हो चुका है आप बहुत lazy हो जाओगे आलसी हो जाओगे इस time period में Saturn के ठीक है, अब आप चीजे धीरे-धीरे कर रहे हो है और procrastinate भी करने लग गया हो तो यह वो common traits है जो सन्नी की साड़े साती में लोग face करते है अब इसके आगे क्या होगा that depends on the position of Saturn in your chart अगर वो 6th में, 8th में, 3rd में, 11th में बैठा है this time period can be tough for you बट वही चीज है, अगर आप इस चीज को पहले से समझ के solve कर लो या उस house की activity कर लो तो solve हो जाएगा, कुछ दिक्कत नहीं होगी तो यह Saturn की साड़े साती है कुछ remedies जो जोतिस में tried and tested है क्योंकि मेरी खुद की चल लाई है तो मुझे भी पता है एक रुदराक्ष होता है वो साथ मुखी रुदराक्ष इससे बोला जाता है इसको ruling planner Saturn है भगवान शिवका तो है और यह लक्षमी जी का favorite रुदराक्ष है तो जब आप साथ मुखी रुदराक्ष सनी के महादशा या साड़े साती में पहनते हो, आपकी बहुत सारी problem solve हो जाती क्योंकि यह रुदराक्ष आपके negative emotions को observe कर लेता है पहली चीज, दूसरी चीज सनी की हनुमान जी के सामने नहीं चलती और श्री हरी की जी के सामने नहीं चलती तो अगर आप किसी भी तरह से हनुमान जी की chanting करते हो या श्री हरी की वंदना करते हो तो आप बहुत सारी problem से बच जाओगे थर्ड आप किसी भी तरह से अंडर प्रिविलेड क्लास की help करो उनको donate करो, उनको कुछ खाना खिलाओ किसी भी तरह से help करो यह Saturn आपको smooth चला जाएगा यह वो remedies हैं जो आपको इस time period में करनी है कुछ भी करना एहंकार मत करना वहना ऐसा पठकेगा ना कि दुबारा उठ नहीं पाओगे यह Saturn का promise है लोगों के साथ इस तरह से हम साड़े साथी को समझ सकने है I think यह podcast का end है almost हमने सारे topics को cover कर लिया मैं साथ आपके साथ 10 और podcast record कर सकते है मैं कहना है there is so much अब जैसे हम आज जोतिश की बात कर रहे है there is a thing of vastu vastu is a very fascinating topic कि घर की direction के हिसाब से अब मेरी कुल्ली तो बड़ी मसत है मेरी date of birth भी बड़ी अच्छी है पर अगर मैंने नौर्थीज में toilet मना दी होता अब यहाँ पे toilet मना होता आपके तो आप परिशान हो जाते कि यार मेरी कुल्ली में तो सब ठीक है यह south का जाझ। क्योंकि वो जहां रह रहा है उसके effect पढ़ रहा है इसी तरह से northeastern आपको देखने में पता चल जाएँगे बात करने में पता चल जाएंगे पंजाबी पता चल जाएंगे आपको okay सो इस तरह से कोई कहां रह रहा है वो affect करता है ना उसके उपर तो आप जिस घर में रहे रहे हो इसकी energies भी affect करती है तो there is वास्तु we call 45 देवता energies in your house और ये बहुत in-depth और बहुत interesting topic है और ये वास्तु हो गया फिलाल किताब है, palmistry है, numerology है, reekhi है, there is so much things reekhi भी अकल्ट साइंस है उसमें आप heal कर रहे दूसरों को, okay, वो भी एक ऐसा साइंस है जो कि गुपत रखा गया, बहुत को नहीं पता है तो वो भी एर्थाउस की चीज है मैं अच्छी certified हूँ रेकी में, और बहुत changes आए मेरे लाइफ में, रेकी की वज़े से grandmaster नहीं, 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 भाई मैंने से first level किया हूँ changes आए, मुझे मिला जो मुझे रेकी से मिला जब आपने रेकी सीखा ना, तो you are doing the 8th house remedy that is why you are so much peaceful and calm हाँ, गुसा चला गया क्यूंकि 8th house, जो भी अकल्ड सीख रहा है वो फिर बहुत जादा परिशान नहीं हो सकता वो curious हो सकता है, पर परिशान नहीं होगा क्यों detachment आ जाती है 8th house basically activate हो जाता है 8th house balance हो जाता है, for example एक चोटा सा example दोगा आपको let's suppose एक chart है हमारे सामने जहां पर 7th house को कोई planet rule कर रहा है, हर राशी का ruler planet होता है तो अब क्या है कि वो ruling planet अगर कहीं बैठ जाए तो हम कहते है कि इस house के result वहाँ पर जा रहा है for example आपके 7th house को देखो, वहाँ पर नमबर 2 लिखा हुआ है, नमबर 2 को Venus rule करता है, नमबर 2 Venus बैठा कहाँ पर 6th house में तो अब क्या कह रहा है कि marriage चली गई 6th house में अब आपका spouse कैसा होगा यह भी से पता चल जाएगा कि आपका जो spouse है वो law के profession से, medical profession से finance के profession से related हो सकता है और नहीं है तो उसे होना चाहिए क्योंकि अगर वो नहीं हुआ तो 6th house is litigation also marriage can go to litigation लेकिन अगर वो इन profession से है तो नहीं होगा इसलिए कहा जाता आप हर तरह की कुंड़ी को balance कर सकते हो for example किसी का money house का lord उसके first house में बैठ जाए तो उसे कुछ नहीं करना अपने आपको fit रखना अपने बाल से ही रखने है वो जितना अपने आपको fit करता जाएगा पैसा उतना आता जाएगा money house का lord अगर 10th house में बैठ जाए second house lord in 10th house तो भाई बस घर से बाहर निकलो काम अपने आप मिलेगा पैसा अपने आप मिलेगा क्योंकि अब आपका कर्म आपके धन के साथ जुड़ गया पार क्लिप्स अपलोड किये गए इस चैनल पर बस देखते जाओ और सीखते जाओ